देखिए, आपकी एग्जामिनेशन को देखते हुए वन वर्ड की ये इंपॉर्टेंट सीरीज चलाई जा रही है Airforce Navy SSR AA के लिए, ठीक है। इसमें सिर्फ उन क्वेश्चंस के बारे में बात हो रही है जो कि आपके एग्जामिनेशन में सबसे अधिक बार पूछे जा चुके हैं। इसका ये वीडियो नंबर सेकंड है, ऑलरेडी फर्स्ट वीडियो अपलोड कर दिया गया है, तो आप भी उसको भी जाके आप देख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं और आप comment करके बताइएगा कि आपके कितने क्वेश्चन सही हुए। यदि ये सीरीज आपको पसंद आ रही है, समझ में आ रहा है, तो इसको लाइक भी जरूर कर दीजिएगा। My dear student, यहाँ पे देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट कह रहा है कि one who studied the art of gardening, यानी कि बागवानी की कला का अध्ययन करना क्या कहलाता है, ठीक है। तो इसको कहते हैं हॉर्टिकल्चर्स, क्या कहते हैं, हॉर्टिकल्चरिस्ट, ठीक है। यहाँ पे बी हो जाएगा। तो ये बात करेंगे ए की, तो ए मतलब होता है एग्रीकल्चरिस्ट, यानी कि एग्री मतलब कि कृषि से संबंधित, और गार्डनर मतलब पता है कि आपको माली होता है, और डी मतलब होता है यानी कि बोटानिस्ट मतलब होता है वानस्पतिक वैज्ञानिक। I hope आप समझ पाए होंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर 12 की तरफ बढ़ते हैं। कह रहा है कि और रेमेडी फॉर ऑल डिजीजेज। देखिए ये हम आपको कई बार बता चुके हैं और आपकी एग्जामिनेशन में कई बार आ भी चुका है, तो ये बहुत ईजी है, इसलिए हम इसका जवाब आपको नहीं बता रहे हैं। आप कमेंट बॉक्स में comment करके बताइएगा कि a remedy for all diseases, इसका मतलब होता है कि सभी इलाज के लिए एक उपाय, तो उसको क्या बोलते हैं, सभी इलाज के लिए वो होगा, उसको क्या बोलेंगे, ठीक है। आप ऑप्शन में comment करके बताइएगा कि कौन सा ऑप्शन यहाँ पे सही है, ठीक है। चलिए तेरह नंबर का देखते हैं। कह रहा है कि one who is unaffected और indifferent to joy, pain, pleasure और ग्रीफ। कहने का मतलब है कि जो अप्रभावित है या कि फिर खुशी के प्रति उदासीन है या कि फिर दुख सुख है, ठीक है, तो उसको क्या बोलेंगे, तो इसको बोलेंगे डी, यानी स्टोइक। स्टोइक मतलब होता है उदासीन, ठीक है। बात कर लें ए की, तो ए में दिया हुआ है टॉलरेंट, टॉलरेंट का मतलब होता है सहनशील, और बी यानी कि रिजाइंड मतलब होता है इस्तीफा दे दिया, ठीक है। ये सेकेंड फॉर्म है रिजाइन का, रिजाइंड मतलब इस्तीफा दे दिया, ठीक है। सी और पैसिव, पैसिव का मतलब होता है निष्क्रिय, ठीक है। तो यहाँ पे डी सही है। I hope आप इस चीज को समझ पाए होंगे। तो क्वेश्चन नंबर 14 की तरफ बढ़ते हैं। कह रहा है कि a person who is greatly respected because of wisdom, ठीक है, यानी कि एक ऐसा व्यक्ति जो ज्ञान के कारण बहुत अधिक सम्मानित किया जाता है, तो उसको क्या बोलेंगे, सी, यानी कि वेनरेबल। वेनरेबल मैं ऑलरेडी बता चुका हूं, इसका मतलब क्या होता है, सम्मानित, ठीक है। चलिए समझ पा रहे हैं। तो क्वेश्चन नंबर 15 की तरफ बढ़ते हैं। देखिए ये आपकी एग्जाम में बहुत बार पूछा जा चुका है, an excessively morbid desire to steal, इसका मतलब यह है कि चोरी करने की एक प्रकार की डिजायर यानी कि इच्छा, ठीक है, ये इस प्रकार की चोरी होती है कि उस चीज की जरूरत भी नहीं होती है, लेकिन ये एक इच्छा के कारण चोरी किया जाता है। इस पर हम ऑलरेडी डिस्कस करा चुके हैं। यहाँ पे हो जाएगा बी, यानी कि क्लाइप्टोमेनिया, ठीक है।
इसको बोलते हैं चोरी करने की इच्छा। आप कहीं गए और कोई चीज़ देखे तो वो चीज़ ऑलरेडी आपके पास है और उसका उपयोग आपके पास नहीं है, फिर भी आप उस चीज़ को चोरी कर लेते हैं, तो ये एक बीमारी होती है जिसको क्लेप्टोमेनिया कहते हैं। बात कर लेंगे क्वेश्चन ऑप्शन नंबर ए की हाइड्रोफोबिया। हाइड्रोफोबिया भी आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है। हाइड्रो शब्द कहीं पे भी आ जाए तो इसका मतलब समझना है कि वाटर यानी जल से संबंधित कोई चीज, और फोबिया मतलब डर, यानी कि पानी, यानी कि वाटर से डर, पानी से डर, दैट इज हाइड्रोफोबिया। सी में देखते हैं क्लेस्ट्रोफोबिया दे, क्लेस्ट्रो का मतलब होता है बंद जगहों से डर, ठीक है। नेक्स्ट है डिप्सोमेनिया। डिप्सोमेनिया का अर्थ होता है my dear student शराब की लत, यानी कि वाइन की लत। I hope समझ पा रहे होंगे। तो चलिए क्वेश्चन नंबर 16 की तरफ बढ़ते हैं। कह रहा है प्रोहिबिटेड बाय अ लॉ, यानी कि गवर्नमेंट के द्वारा मना किया गया है ट्रेटी व्यापार फ्रॉम बीइंग इंपोर्टेड और एक्सपोर्टेड, यानी कि व्यापार को इंपोर्ट करना या कि फिर एक्सपोर्ट करना सरकार के द्वारा मना किया गया है, तो इसको क्या बोलेंगे? बिल्कुल सही, A is the right answer here, यानी कि कंट्री बैंड। कंट्री बैंड का मतलब होता है कि व्यापार वर्जित है, व्यापार निषिद्ध है, ठीक है। चलिए 17 नंबर देखते हैं, ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन my dear student कह रहा है कि in international destruction of racial groups, ठीक है। तो रेशियल मतलब होता है जाति, यानी कि जातीय समूह का अंतर्राष्ट्रीय विनाश, इसको बोलते क्या है? जी बिल्कुल सही, जेनोसाइड। जेनोसाइड का मतलब होता है नरसंहार, ठीक है। देखिए साइड मतलब ही होता है कि हत्या करना, ठीक है। तो साइड से संबंधित क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में पूछा जाता है, तो इस पे हम ऑलरेडी एक पर्टिकुलर वीडियो बनाए हैं कि जिसमें कि साइड से संबंधित क्वेश्चन पूछा जाता है। आपको देखने को मिलेगा, डिस्क्रिप्शन में हम उसका लिंक दे दिए हैं, वहां से जब आप उसको देखेंगे तो साइड से संबंधित जितनी चीजें हैं आप सिंपली आपको वो याद हो जाएगा, पूरी ट्रिक के साथ समझाया गया है। जैसे कि ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे देख सकते हैं, ये भी आपके एग्जामिनेशन में कई बार पूछा जा चुका है। रेजिसाइड, रेजिसाइड का मतलब होता है कि राजा की हत्या करना या कि फिर रानी की हत्या करना। र से राजा, र से रेजी, ठीक है, इस प्रकार से आप याद करेंगे। रेजिसाइड, होमिसाइड का मतलब होता है कि मानव की हत्या करना, और फ्रेट्रीसाइड मतलब होता है भाई की हत्या करना, ठीक है। तो इस पे हम एक ट्रिक बनाए हुए हैं जिसका वीडियो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप जाके देखेंगे, ठीक है। इस वीडियो को देखने के बाद उसमें से आपको सिंपली याद हो जाएगा, और एग्जाम में क्वेश्चन फंसता भी है साइड से संबंधित। नेक्स्ट देखिए 18 नंबर में कह रहा है कि a person in a vehicle, यानी कि एक व्यक्ति हो जो कि साधन में हो, और on horse back escorting an other vehicle, यानी कि जो एक मान लीजिए कि आप देखे होंगे जैसे कि राष्ट्रपति जब जाते हैं 26 जनवरी या 15 अगस्त में जब उनकी एंट्री होती है तो वो एक कार में होते हैं, उनके आगे कुछ घुड़सवारी सैनिक होते हैं, यानी कि आगे और अगल बगल घोड़े पे सवार होकर सैनिक चलते रहते हैं, तो उसको बोलते हैं उस प्रकार के जो सेना है उसको बोलते हैं आउट राइडर, ठीक है।
ऐसे को क्या बोलते हैं? आउटराइडर, यानी कि सी यहाँ पे सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए 19 नंबर में देखते हैं, ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए कह रहा है कि a person specially interested in the study of coins and medals, ठीक है, यानी कि एक ऐसे व्यक्ति के बारे में बात हो रही है जो कि सिक्का या कि फिर पदक के बारे में अध्ययन करने में रुचि रखता है, तो ऐसे लोगों को क्या कहते हैं? जी बिल्कुल यहाँ पे सी ऑप्शन सही हो जाएगा, यानी कि न्यूमिजमास्टिस, ठीक है, न्यूमिजमास्टिस इसको बोलते हैं मुद्रा शास्त्री, ठीक है। I hope आप इस चीज को समझ पाए होंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर 20 देखते हैं, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे कह रहा है कि one who lends money at the very high interest, यानी कि ऐसा कोई जो कि बहुत अधिक ब्याज पर क्या करता है, उधार देता है, उसको बोलते हैं, क्या बोलते हैं इंग्लिश में? बिल्कुल सही, बी, यानी कि यूजरर, यूजरर बोलते हैं। आपने सुना होगा एक शब्द जिसको बोलते हैं सूदखोर, ठीक है, सूदखोर का मतलब ही होता है कि यूजरर जो सबसे हाई मतलब बहुत महंगा ब्याज पे वो पैसे उधार देता है, that is usurer. I hope इसको याद हो गया होगा आपको, ठीक है। बात कर लेते हैं ए यानी कि बैंकर, तो सिंपली आप बैंकर मतलब समझते हैं। सी की बात करेंगे इंपोस्टर, इंपोस्टर का मतलब होता है ढोंगी, ठीक है। और डी मतलब होता है फार्मर, फार्मर मतलब होता है भूतपूर्व, ठीक है। फार्मर की बात कर लेंगे यदि साइनोनिम की तो एक्स हो जाएगा, जैसे एक्स बॉयफ्रेंड, एक्स गर्लफ्रेंड, यानी कि ये भूतपूर्व बॉयफ्रेंड है और भूतपूर्व गर्लफ्रेंड है, ठीक है। और इसका और साइनोनिम की बात करेंगे तो एगो हो जाएगा, ठीक है, और बिफोर भी हो सकता है, तो फार्मर का मतलब ये समझ पाए हैं, ठीक है। तो ये ट्वेंटी क्वेश्चन आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है, यदि समझ में आएगा तो इसको लाइक जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। और डिस्क्रिप्शन में जो हत्या से संबंधित वर्ड दिए गए हैं उनको लर्न कर लीजिएगा, क्योंकि आपके एग्जामिनेशन में वहां से क्वेश्चन फंसते हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।